दोस्तों नमस्कार, मैं अमरिंदर पटेल। उत्तर प्रदेश में हो रहे नौ सीटों के उपचुनाव में निश्चित तौर पर Samajwadi party एक एक सीट पर भारतीय जनता पार्टी को निश्चित तौर पर जो कि राजनीतिक रूप से पसीने छुड़ा रखी है। आपको बता दें कि करहल सीट का क्या समीकरण है। सबसे पहले आपको बता दें कि इस पर क्या होने वाला, क्या Akhilesh Yadav से ज्यादा मार्जिन से तेज प्रताप यादव जीतने वाले हैं। आपको बता दें कि सपा प्रमुख Akhilesh Yadav के इस्तीफे से रिक्त हुई मैनपुरी की करहल विधानसभा सीट पर 20 नवंबर को उपचुनाव है। सपा का गढ़ माने जाने वाली यह सीट Akhilesh ने अपने भतीजे तेज प्रताप यादव को मैदान में उतार दिए हैं। आपको बता दें कि इसके सामने बीजेपी के अनु, अनुजेश यादव और बसपा से अवनीश शाक्य ताल ठोक रहे हैं। करहल की लड़ाई सैफई परिवार में दो यादवों के बीच में है। ऐसे में सपा अपनी जीत को लेकर फुल कॉन्फिडेंस में नजर आ रही है। आपको बता दें कि Akhilesh Yadav से भारी मार्जिन से जीत दिलाने की कोशिश इस समय करहल में Samajwadi party के कार्यकर्ता कर रहे हैं। इसके लिए सपा ने सियासी ताना बाना शुरू कर दिया है ताकि 2022 में मिली जीत के रिकॉर्ड को तोड़ा जा सके। Akhilesh Yadav ने अपने ढाई दशक के सियासी सफर में पहली बार विधानसभा चुनाव 2022 में करहल सीट से लड़ा था। बता दें कि करहल से Akhilesh विधायक चुने गए थे और Akhilesh ने बीजेपी के एसपी सिंह बघेल को मात दे दिए थे। 2024 में कन्नौज से सांसद बनने के बाद करहल विधानसभा सीट से इस्तीफा दिए Akhilesh Yadav. अब करहल सीट पर उपचुनाव हो रहा है। सपा के लिए मुफीद मानी जाने वाली यह सीट है। Akhilesh ने पूर्व सांसद तेज प्रताप यादव को मैदान में उतार दिए हैं, जो बिहार के पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव के दामाद भी है। सपा के सांसद धर्मेंद्र यादव के बहनोई अनुजेश यादव को बीजेपी ने उतारकर करहल के मुकाबले को रोचक बनाने की कोशिश की, लेकिन 2022 में करहल विधानसभा सीट पर Akhilesh Yadav ने एक लाख अड़तालीस हजार एक सौ सत्तानवे वोट जो कि प्राप्त किए थे, जबकि बीजेपी प्रत्याशी एसपी सिंह बघेल अस्सी हजार छह सौ बयानवे वोट मिले थे मात्र उनको। बसपा प्रत्याशी कुलदीप नारायण को पंद्रह हजार सात सौ एक वोट मिले थे। Akhilesh Yadav ने सड़सठ हजार पांच सौ चार वोटों से जीत दर्ज की थी। करहल सीट पर अब तक के सबसे बड़े मार्जिन से Akhilesh को जीत मिली है। उससे पहले सपा का औसतन तीस हजार वोटों से जीत मिलती रही है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि तेज प्रताप यादव क्या करहल से Akhilesh Yadav का रिकॉर्ड तोड़ पाएंगे? आपको बता दें कि गणित क्या है करहल की। करहल विधानसभा सीट एक करीब सवा तीन लाख वोटर हैं इस पर, जिसमें सवा लाख के करीब यादव मतदाता हैं। इसके बाद दलित मतदाता जो है चालीस हजार, शाक्य समुदाय के अड़तीस हजार, पाल और ठाकुर समुदाय के तीस तीस हजार वोटर हैं, तो मुस्लिम वोटर बीस हजार हैं, ब्राह्मण लोध वैश्य समाज के वोटर पंद्रह पंद्रह हजार है, मिला के तीस हजार हो जाएंगे।
करहल में यादव के बाद दलित और शाक्य मतदाता हैं, जो वहीं बघेल और ठाकुर वोटर अहम हैं। शाक्य और क्षत्रिय मतदाता करहल सीट पर बीजेपी का कोर वोट माना जाता है। हालांकि शाक्य अब Samajwadi party की तरफ घूम गया है, अब क्षत्रिय मतदाता कोर वोटर केवल माना जा रहा है। बीजेपी ने यादव समीकरण को देखते हुए यादव समुदाय से ही नहीं बल्कि मुलायम सिंह परिवार के आपको बता दें कि कैंडिडेट बनाकर चुनौती पेश कर दी है। सपा के सामने अपना सियासी गढ़ और Akhilesh Yadav की राजनीतिक विरासत को बचाए रखने की चुनौती। 2022 में Akhilesh Yadav के खिलाफ बीजेपी ने एसपी सिंह बघेल को उतारकर पाल समुदाय के वोटों को अपने पक्ष में करने की कोशिश की थी, लेकिन फेल हो गई। आपको बता दें कि करहल में जातीय समीकरण को साधने के लिए सपा ने Akhilesh जो कि कश्यप, जो कि अभिहरण सिंह जाटव और ब्रह्मानंद शाक्य को पहले तेज प्रताप यादव का प्रस्तावक बनाकर बड़ा सियासी दांव चल दिए। तो आपको बता दें कि प्रस्तावक कौन-कौन से तेज प्रताप यादव के, Akhilesh कश्यप हैं और अभिहरण सिंह जाटव हैं और ब्रह्मानंद शाक्य को पहले जो कि तेज प्रताप यादव के प्रस्तावक बनाकर सियासी दांव Akhilesh Yadav ने चल दिया है। अलग-अलग जातियों के वोट साधने के लिए अपने तमाम दिग्गज नेताओं की रणनीति के तहत लग, लगे हैं। करहल सीट पर सपा के प्रभार दे जो कि प्रभाव देख रहे विधायक अताउर रहमान ने जो कि बात करते हुए उन्होंने बताया कि एक मीडिया चैनल से कि तेज प्रताप यादव की जीत सुनिश्चित है, लेकिन हमारी कोशिश है 2022 में मिली जीत के रिकॉर्ड को तोड़ने की है। इसके लिए पूरी रणनीति से काम जो चल रहा है। अलग-अलग जातियों के बीच उनके बड़े-बड़े नेताओं को लगा दिया गया है। अताउर रहमान ने कहा कि सपा करहल में पीडीए फार्मूलों को एकजुट करने में लगी है। यादव वोट पूरी तरह से सपा के साथ बिल्कुल खड़ा है। शाक्य समुदाय और पाल लोध समुदाय भी समर्थन भयंकर रूप से दे रहा है, जिस तरह से माहौल लग रहा है। शाक्य समुदाय के बीच एटा के सांसद देवेश सा, देवेश शाक्य और फर्रुखाबाद से सपा प्रत्याशी नवल किशोर शाक्य को मैदान में उतार दिया गया है। इसके अलावा मैनपुरी के जिला अध्यक्ष आलोक शाक्य से आलोक शाक्य ने पहले ही कमान संभाल रखी है। सपा सांसद Babu Singh kushvaha को भी जिम्मेदारी दी गई है। करहल सीट के तहत आने वाले चा, सभी चारों ब्लॉक में इन सभी नेताओं के कार्यक्रम रखे गए हैं, जिससे जो कि जिससे ज्यादातर कार्यक्रम शाक्य बहुल गांव में कराए जा सके। तो निश्चित तौर पर Samajwadi party बहुत बेहतरीन तरीके से आगे हुई बढ़ती हुई नजर आ रही। करहल में Akhilesh Yadav का जो जीत का मार्जिन सड़सठ हजार प्लस का था, उसका टूटने की संभावना बताई जा रही है और भारतीय जनता पार्टी में निश्चित तौर पर हड़कंप है। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।